हे गाईज दिस इस पावन एंड यूर वाचिंग स्टेडी स्किल सक्सस तो गाईज नीट के एक्जामिनेशन को लेकर एक लेटेस्ट अपडेट आया है नीट के सुपर स्पेशिलिटी एक्जामिनेशन को लेकर तो ये कुछ ना कुछ हद तक नीट एंड जेई एक्जाम से भी कोरेलेट करता है तो देख लेते हैं तो इसमें बोला गया है कि नीट का जो आपका सुपर स्पेशिलिटी का जो एंटर्स एक्जाम था वो सेप्टेंबर में होने वाला है पूरी इंफोर्मेशन जाने तो बोला गया है मेडिकल कांसिल ओफ इंडिया ने MBBS, MDMS और DM, MCHS जो सलेबस है उसको लेकर किसी भी तरह के फेर बदल से इंकार किया है MDMS फाइनल येर की जो एक्जाम से वो 30 जून तक हर हाल में पूरी कराने के निर्देश दिये हैं लेकिन वो अब भी तक नहीं हुए है नीट सुपर स्पेशलिटी प्रवेश प्रिक्ष कराने को कहा था, MCHS का कायना था कि PG के फाइनल येर की प्रिक्षाइं देर से कराने पर MDMS के वह शातर जो सूपर स्पेशलिटी पाठेकरमों में प्रवेश लेना चाते हैं सितंबर में होने वाले प्रिक्षा में शामिल नहीं हो पाएंगे, शातरों का PG पाठेकरम का पॉस्पोन को लेकर और इसके रिस्प्रेक्ट में सभी पैरेंट्स ने Ministry of Health and Family Welfare को एक लेटर लिखाया है, जिसमें 16 ऐसे पॉइंट्स बताएं हैं, जो की रिपर्जेंट करता है इस बात को कि आपका नीट और जयी का एक्जाम पॉस्पोन होना चाहिए, बहुत से ऐसे बोल दिया है कि इसकी responsibility अगर government लेती है, तो एक्जाम करवाया जाए अन्याथ अगर responsibility कोई भी किसी भी परकार की examination agency या फिर government नहीं ले रही है, तो एक्जाम कराने का कोई भी मतलब नहीं निकलता है, ऐसे में HRD अभी तक चुपी सादे हुए है, कोई भी किसी भी परकार का official या फिर unofficial update HRD minister की तरफ से नहीं आया है, वो दिन बर अपने Twitter account पर लाखों की संख्या में उनके post available है और दिन बर कितनी ज़्यादा post वो करते हैं, लेकिन एक भी नीटेंड जी से related post अभी तक उन्होंने नहीं किया, और उनकी हर एक post के नीचे अगर आप जाके देखेंग आपके लिए क्या news रहती है, उसके लिए हम 24 इंटो 7 आप सभी के लिए बने हुए हैं, जैसा भी कोई update आता है वो हम आमारे चैनल पर inform जरूर करेंगे, फिलाल आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good luck and have a nice day.